एक इंसान की असली परिक्सा तब होता है जब उसे कोई भी नहीं देख रहा होता, फिर भी वो मेहनत करता जाता है, सबसे बड़ा रोग जिससे जादता लोग पीडित है, वो ये है कि मैं नहीं कर सकता, इंसान के अंदर ऐसा सोच इस वज़ा से ही आता है, क्योंकि वो किसी और के साथ अपना तुलना कर बैठते हैं, और उन सारे एक्सपिक्टेसंस के साथ जीते हैं जो उनके नहीं है, आप अगर एक महान इंसान के साथ अपना तुलना कर रहे हो और सोच रहे हो कि आप उनसे कितना दूर हो, तो भी करो, इसमें गलत बात नहीं है, पर उनके पिछले दिनों से आज का दिन जाधा बहतर बनाने में गौर करना होगा। इस दुनिया में हर कोई अलग है और हर कोई अपना जीवन की बाजी को जीत सकता है। आप अपने जीवन की बाजी कभी भी नहीं जीत सकते। अगर आपके आँखे किसी और के उपर टिका हुआ है तो, आपको अपने फिनिसिंग लाइन पर ही फोकस करना होगा, आपके जीवन की संखर्स बस आप से ही है, आपके जीवन की बाजी आप जीतोगी या फिर हारोगी, वो आपके मन के अंधर ही तै हो जाता है। आप अगर अपने आपको किसी और के साथ तुलना कर रहे हो, तो फिर आप अपने आपको ही इंसल्ट कर रहे हो, ये इंसल्ट है उस इंसान की जो आप बनने जा रहे हो, आप इस दुनिया में बिलकुली यूनीक हो, और यही आपकी ताकत है, यही चीज आपको बाकियों से अ जफलता एक एक्सिडेंट नहीं है और फेलियर एक मिस्टेक नहीं है इस दुनिया में जिस भी इनसान ने बहुत बड़ा कुछ हासिल किया है उन्होंने अपने काम को अलग-अलग तरीके से किया है और अपने लक्स तक पहुँचे है एबरिज लोग कभी भी उचाया हासिल नहीं कर पाती है इसकी बज़ा यह है कि बो बस उन सारे काम ही करती जाती है जो हर कोई करता है हमारे समाज में हमारे आसपास हम लोग जो कुछ भी देखते हैं उन पर ही विश्वास करना होता है हमें लोगों की ओपिनियन और लिमिटेसंस को ही सुनना होता है अब समय है इन सारे लिमिट से दूर रहने का और सीखना शुरू करने का कि कैसे हम लोग अपने सपनों तक पहुंच सकते हैं जो लो इने हाइस्ट पोटेंशियल तक कभी भी नहीं पहुंच पाते हैं हार की दर्द से जादा हतासा और निरासा के साथ जीना जादा दर्दनाक है और इसलिए तब तक चलती जाओ जब तक ना अपने लक्स तक पहुंच सको आप अगर अपने सपनों को पाने के लिए कड़ी म मेहना करना ही होगा